नमस्कार दोस्तों, मैं प्रभात कुमार स्वागत करता हूं आपका पीडीएस में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लेने वाले हैं कल के मार्केट का व्यू और हम जानने वाले हैं दो stock जो कल आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम दे सकते हैं। और दोस्तों हम उस stock को कैसे चूज कर रहे हैं, क्या उसके पीछे के टेक्निकल रीजन है, ये भी जानेंगे। और दोस्तों उसी के साथ आप मेरे साथ टेक्निकल analysis भी सीखने वाले हैं। दोस्तों श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस और अमर राजा बैटरीज में मेरे हिसाब से आपने साल भर का एक ही बार में प्रॉफिट जनरेट कर लिया होगा। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या वो रीजन थे, क्या क्या वो टेक्निकल पैरामीटर थे जिसमें जिसको हमने देख के टेक्निकल analysis की थी श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस की और अमर राजा बैटरी की। तो चलिए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ।
जी हाँ दोस्तों, श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस कौन सा stock है? श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस एक ऐसा stock है जिसकी analysis हमने लास्ट फ्राइडे के सेशन में की थी और हमने आपको बताया था कि दोस्तों ये वीकनेस दिखा रहा है, हर बार ऊपर जाता है नीचे आता है। अगर ये 570 के नीचे गया तो इसको कोई नहीं बचा सकता। एक्चुअल में क्या हुआ, 570 के नीचे जाने के बाद ही मैं आपको बता दूं 40 से 50 रुपए की मूवमेंट देखने को मिली थी। समझ रहे हैं आप, लगभग 8 से 9% गिरा श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस। हमने आपको बताया था कि 570 रुपया क्या है, 570 रुपया हमारा एक क्रिटिकल लेवल है, क्रिटिकल सपोर्ट लेवल है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से आपने एक तो दोस्तों आपने एक जैकपॉट प्रॉफिट अर्न किया होगा लास्ट फ्राइडे के सेशन में श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस में। और मेन बात तो ये है कि आपने समझा होगा, आपने कॉन्सेप्ट समझ के काम किया होगा। जैसे ही कैंडल नीचे क्लोज हुई होगी तब आपने शॉर्ट किया होगा। अगर आपने ऐसा किया फिर तो आप बहुत बढ़िया आप काम कर रहे हैं, आप अच्छा लर्निंग की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। मेरे को बहुत खुशी होती है कि आप लोग सीख के प्रॉफिट करते हैं। बात करें अमर राजा बैटरी की, तो मेरे हिसाब से अमर राजा बैटरी में भी आपने एक अच्छा खासा वेल्थ क्रिएट किया होगा। अगर आप देखेंगे ना अमर राजा बैटरी को, तो मैंने आपको क्या बताया था कि देखो 600 साइकोलॉजिकल लेवल है, क्या है, पीएल है, ठीक है। साइकोलॉजिकल लेवल के ऊपर निकलते ही एक अच्छा खासा मूवमेंट दिखाएगा। क्या दिखाएगा? मूवमेंट दिखाएगा। और 600 के लेवल क्लोज करते ही कहां गया था ये 613 रुपए का हाई लगा के आया अमर राजा बैटरी। तो I hope आपने एक अच्छा खासा प्रॉफिट किया होगा इसमें भी। बस आप सीखते रहिए, ठीक है। इसी प्रकार से आप नए नए कॉन्सेप्ट जानते रहिए, इसी प्रकार से आप प्रॉफिट करते रहिए और एक स्टेप आगे लेते रहिए लर्निंग की तरफ। अब चलिए हम समझते हैं कल मार्केट क्या कर सकता है। दोस्तों चलिए हम समझते हैं निफ्टी का चार्ट पे क्या कर सकता है कल के डेट में। दोस्तों निफ्टी जहां पे है, देखिए हमने आपको प्रीवियस सेशन में कहा था कि उछाल मिलेगा तो बेचना है आपको। क्या हुआ, उछाल मिला था 9150 के आसपास गया था निफ्टी, वहां से एक जबरदस्त सेलिंग देखने को मिली निफ्टी 50 में, ठीक है। अब थोड़ा सुनिएगा आपको क्या करना है दोस्तों। 9000 आपको दोस्तों आपको क्या करना है, 9100 का एसएल लगाना है, 9100 क्रिटिकल रेजिस्टेंस है, ठीक है। और 9000 एसएल लगा और 9100 का एसएल लगा के आपको शॉर्ट सेल कर रखना है।
जब तक 9100 के नीचे रखता रहता है बैंक आपका निफ्टी, तब तक आपको शॉर्ट सेल करना है, ठीक है। और आपका जो नीचे साइड टारगेट होगा वो होगा 9050 और 9000 का आपका टारगेट होगा निफ्टी में। आई होप आप समझ गए होंगे कॉन्सेप्ट। अगर मैं आपको डेली चार्ट पर दिखाऊं तो आप देख सकते हैं कि डेली चार्ट पे ये वही सपोर्ट लिया करता था, सपोर्ट तोड़ दिया है, ऊपर गया, अब दो लोअर लो बन चुका है। इसका मतलब एक और रेड कैंडल बनने को आने वाली है। थोड़ा बहुत ऊपर जाएगा तो वहां पे हमें बेचना ही है दो कंसेक्यूटिव रेड कैंडल देख के। तो मेरे हिसाब से आई होप आप समझ गए होंगे क्या रणनीति हमको रखनी है निफ्टी 50 में। चलिए हम समझते हैं अब बैंक निफ्टी का। दोस्तों जहां तक बात है बैंक निफ्टी, तो देखिए बैंक निफ्टी भी कमजोर है। मैं आपको बता दूं बैंक निफ्टी ना, ये देखो पहला लो तो तोड़ के गया ही गया है, ठीक है, थोड़ा ध्यान सुनिएगा आप, ठीक है, ये तो तोड़ के गया गया है। अब इसने क्या किया है आपको दिखाता हूं मैं। इसने इस लो को भी ब्रीच कर दिया है। कितना ये लो था दोस्तों, ये कितना लेवल था, ये लेवल था 17,500 का। 17,000 मैं लिख देता हूं यहां पे, आपको आसानी हो, 17,500, ठीक है दोस्तों। 17,500 के जब तक नीचे रहता है बैंक निफ्टी शॉर्ट सेल करना है। हाँ अब देखो क्या कर सकता है बैंक निफ्टी, एक और चीज कर सकता है, हो सकता है 18,000 तक ये जा सकता है। आपको 18,000 कैसे लगा लेना है, 18,000 के जब तक नीचे रहे बेच के चलना है, जब तक नीचे रहे बेच के चलना है, दैट्स इट. यही रणनीति आपकी होनी चाहिए बैंक निफ्टी में। बात करें टारगेट की, तो टारगेट हो सकता है, अगर आप बैंक निफ्टी के ऊपर शॉर्ट करते हो तो आपका टारगेट हो सकता है 17,300 और 17,100 का आपका टारगेट होगा बैंक निफ्टी में। तो आई होप आप समझ गए होंगे कैसे हमको प्ले करना है। बेसिकली क्या है, ये जो ये देख रहे हो, ये लोड तोड़ चुका है और लोअर लो बन रहा है, इसका मतलब सेलर्स ज्यादा इंटरेस्टेड हैं, बायर्स नहीं है। यहाँ पे ऊपर जा रहा है, लोग बेच रहे हैं। बातों को समझने का प्रयास कीजिए और सीखिए, ठीक है। चलिए हम जान चुके हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी का analysis. अब हम चलते हैं अपने stocks पे। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो भी नए मेहमान हैं वो सब्सक्राइब कर दीजिएगा हमारे Prabhat Trading Service चैनल को। और दोस्तों नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा ताकि जो भी हम रेगुलर अपलोड करें वो आपके पास पहुंच सके, ठीक है। चलिए जो पहला stock है कल के लिए जो मैं लाया हूं आपके लिए, उसका नाम है कोलगेट। दोस्तों देखिए क्या करना है कोलगेट में समझते हैं। देखिए कोलगेट ना एक क्रिटिकल लेवल को ब्रीच कर चुका है। ये क्रिटिकल लेवल कितना था, ये आपका क्रिटिकल लेवल था 1330 का। 1330 का लगा लेना है एसएल, ठीक है। जब तक 1330 के नीचे रहे आपको बिकवाली करनी है। हाँ अब देखो अगर 1330 के ऊपर निकल जाए कोई, अगर मान लो ये एक लेवल है, इस ये 1330 का लेवल है, इसके ऊपर अगर कैंडल क्लोज हो जाए आपको सिंपल से निकल बाहर आ जाना है। इसको हम बोलते हैं एग्जिट कर लेना, ठीक है, इसको हम एग्जिट कर लेंगे। अच्छा क्या बेसिकली फॉर्मेशन कर रहा है। देखो सम, थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए। यहाँ पे दो लोअर लो बन चुका है। अगर मैं आपको दिखाऊं 15 से 30 मिनट के चार्ट पे, तो अगर आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे भी ना ये क्लोज कर चुका है। ध्यान दे रहे हैं आप, यहाँ पे, यहाँ पे एक लो बन रहा था, दूसरा लो और ये तीसरा लो, ये तोड़ चुका है। इसका मतलब ये नीचे ही जाने वाला है। टारगेट, टारगेट मैं इसका अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने पेस्ट कर रखा है, जाइए और ऐड हो जाइए वहां पे। सो आई होप आप इसका कॉन्सेप्ट, इसका टेक्निकल पैरामीटर समझ गए होंगे, किस रीजन से हम इसको चूज कर रहे हैं, आई होप आप समझ गए होंगे। दोस्तों चलते हैं अपने दूसरे stock पे। जो दूसरा stock है उसका नाम है आरती इंडस्ट्री। दोस्तों आरती इंडस्ट्रीज ये एक केमिकल सेक्टर की कंपनी है और इन लेवल पे मेरे को इसमें एक अच्छा पैरामीटर दिख रहा है। कैसा दिख रहा है, क्या दिख रहा है, समझते हैं। आइए देखिए, आरती इंडस्ट्री आप देख सकते हैं कि एक क्रिटिकल लेवल के ऊपर खड़ा हो चुका है जो कि है 1025 का। अब थोड़ा ध्यान सुनिएगा, अगर 1025 के नीचे निकल जाता है तो आपको शॉर्ट सेल करना है, ठीक है। उस केस में 1025 का आपका एसएल हो जाएगा। थोड़ा ध्यान सुनिएगा, ठीक है, ये हो गया। अगर ये नीचे निकलता, अगर ये लेवल तोड़ता है तो, अगर इस लेवल के नीचे दो कंसेक्यूटिव रेड कैंडल क्लोज आती है तो अच्छा, ये हो गया। अदरवाइज दोस्तों, अदरवाइज अगर आरती इंडस्ट्रीज 1033 के लेवल के ऊपर क्लोज हो जाता है, यानी मान लीजिए ये ये 1033 का लेवल है, अगर इस लेवल के ऊपर कोई कंसेक्यूटिव दो ग्रीन कैंडल क्लोज हो जाए, आपको क्या करना है, आपको वहां पे बिना किसी से पूछे बाय कर लेना है, ठीक है। उस केस में 1033 आप कैंसिल हो जाएगा, यानी जब तक इसके ऊपर रहेगा तभी आपको रुके रहना है। देखो आप प्राइस एक्शन समझने का प्रयास कीजिए, क्या होगा अगर मैं आपको सिंपल सा एसएल दे दूं, आपका वो एसएल हिट हो जाएगा। आप जब तक चीजें समझेंगे नहीं, जब तक आप अपने आंखों के सामने कैंडल स्टिक्स बनते हुए देखेंगे नहीं, क्लोज होते हुए देखेंगे नहीं, भैया मैं आपको बता दूं आपका कभी भी प्रॉफिट नहीं होने वाला। आप थोड़ा समझिए बातों को, थोड़ा समझिए, गौर से देखिए। तो एक कोटेशन है कि जिस चीज पे आप ज्यादा फोकस करेंगे वो चीज में आप परफेक्ट हो जाएंगे। तो क्या है, मैं अभी आपको किस चीज पे फोकस करने को कह रहा हूं, मैं आपको इस, मैं आपको लर्निंग के ऊपर फोकस करने को कह रहा हूं। अगर आप लर्निंग के ऊपर फोकस करेंगे, अगर आप कैंडल स्टिक्स के ऊपर फोकस करेंगे, अगर आप टेक्निकल analysis के ऊपर फोकस करेंगे, तो आप इसमें एक्सपर्ट हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? एक्सपर्ट हो जाएंगे।
दोस्तों वीडियो कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइएगा। और तो अगर आपको इसी प्रकार से एजुकेशनल रिलेटेड कंटेंट चाहिए तो सब्सक्राइब करते रहिए Prabhat Trading Service को। टिल then नमस्कार आप सबको।